हेई वाल्गाम बेक ट्यूर चैनिल दोस्तों अचके इस वीडियो में बात काने वाला है वाय। की देबाइस में नेविगेशन पर हाइड करके फूल स्क्रीन गेस्टा सेट कैसे करें। फूल स्किन डिस्प्रे सेट करने के लिए सबसे पहले आपको फोन के सेटिंग्स में आँगा फोन सेटिंग्स ओपेन करने के बाद यहां सार्ज बार पे फाइन करेंगे नेविगेसान नेविगेसान लिखते ही आपके समने एक इंस्ट्रक्शन आएगा इस पे क्लिक करके आप सिधा system navigation में जा सकते हैं या तो phone settings open करने के बाद scroll करते हुए नीचे नीचे आई है इसके बाद system settings पे tap करेंगे दोस्तो system settings के अंदर आपको navigation features देखने को मिल जाएगा by default यहाँ पे button select रहते हैं अगर आप button से full screen में बदलना चाहते हैं तो गेसर select कीजिए learn gesture full screen कैसे use करना है अगर आपको पाता है तो cancel करिए नई तो learn पे tap करके full screen gesture use करना सिखिए number one swipe in from left or right अगर आपको back करना है तो left और right side से इसी तरीके से swipe करना होगा फिर आप किसी भी application या setting से back जा सकते हैं number two swipe up from the bottom नीचे से अगर हम जोल्दी swipe करेंगे तो आप सीधा home page में चले आएंगे number three swipe up from the bottom of the screen and then hold यानि कि नीचे से swipe करके pause करना है फिर आपने जो recent application use किया है वो चले आएगा number four swipe left or right along the bottom edge of the screen left or right side में guesser bar को swipe करके एक recent application से दूसरा application में जा सकते हैं दोस्तो इस तरीके से guesser tutorial से full skin use करना सीख जाएंगे इसके बाद hide guesser guide bar को turn on करके नीचे जो guesser bar दिख रहा है उसे आप hide कर सकते हैं switch to previous app यहां से अगर हम guesser bar को left और right side से swipe करके hold करेंगे तब previous recent application open हो जाएगा तो दोस्तो इसी तरीके से अब अपने phone पर full screen गेसर यूज़ कर सकते हैं उम्मीद करते हूं कि एफ वीडियो आपके लिए बहुत है भूलता तो इस वीडियो को लाइक करके हमारा चैनल सबसे करना ना भूलें